सोमवार का दिन भगवान शिव का प्रिय दिन होता है और इस दिन भगवान शिव की विशेष रूप से पूजा की जाती है। भगवान शिव को भोलेनाथ इसलिए भी कहा जाता है क्योंकि वे अपने भक्तों की सभी मनोकामना पूरी कर देते हैं। भगवान शिव थोड़ी सी आराधना से ही प्रसन्न हो जाते हैं और आशीर्वाद देते हैं। कई लोग सोमवार का व्रत भी करते हैं। सोमवार का व्रत अच्छा जीवन साथी पाने के लिए तो किया जाता ही है, उसके साथ ही धन और समृद्धि के लिए माँ गौरी का और शिव का पूजन किया जाता है। जो लोग किसी कारण से सोमवार का व्रत नहीं कर पा रहे हैं, वह भी सोमवार के दिन इस छोटे से उपाय को करके शिव को प्रसन्न कर सकते हैं और उनकी कृपा और आशीर्वाद प्राप्त कर सकते हैं। आज हम आपको भगवान भोलेनाथ को प्रसन्न करने के लिए एक ऐसा आसान सा उपाय बताने जा रहे हैं जिस उपाय को कोई भी व्यक्ति आसानी से कर सकता है और भगवान भोलेनाथ को प्रसन्न कर सकता है। पापों से मुक्ति और सुखों की प्राप्ति के लिए सोमवार के दिन स्नान करके साफ सुथरे कपड़े पहन लें और उसके बाद एक तांबे का लोटा लें, उसमें साफ जल भरें और जल में थोड़े से काले तिल डालें और थोड़े से जौ डालें। फिर यह जल भगवान शिव के शिवलिंग पर चढ़ा दें। जल चढ़ाते समय पुरुष ओम नमः शिवाय मंत्र का जप करें और स्त्रियां नमः शिवाय मंत्र का जप करें। फिर इसके बाद एक देसी घी का दीपक जलाएं और भगवान शिव के सामने बैठ जाएं और बैठकर आंखें बंद करके कम से कम 21 बार ओम नमः शिवाय मंत्र का जप करें और स्त्रियां नमः शिवाय मंत्र का जप करें। भगवान शिव को जौ अर्पित करने से सुख में वृद्धि होती है और तिल चढ़ाने से पापों का नाश होता है। यह छोटा सा उपाय आप हर सोमवार के दिन कर सकते हैं। इस उपाय को करने से भगवान शिव बहुत जल्दी प्रसन्न हो जाते हैं और अपने भक्त को मन चाहा वरदान देते हैं। आप भी इस छोटे से उपाय को करके भगवान शिव की कृपा आशीर्वाद प्राप्त कर सकते हैं। इसी के साथ ही दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे आप लाइक कीजिए, अपने दोस्तों रिश्तेदारों के साथ शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करें ताकि नया नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके। धन्यवाद दोस्तों।
इसी के साथ ही दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे आप लाइक कीजिए, अपने दोस्तों और रिश्तेदारों के साथ शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करें ताकि नया नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके। धन्यवाद दोस्तों।